हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल। जैसे कि आपको पता है 2020 में कई सारे मोबाइल ऐप और जितने सारे इंपॉर्टेंट Portals हैं उनको लॉन्च किया गया था अलग-अलग राज्य सरकारों, अलग-अलग प्लेटफॉर्म की तरफ से। उन सबको हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा चांसेस है यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको डायरेक्ट ऐप का या पोर्टल का नाम दे देगा और आपको पूछेगा किसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया या इसको क्यों लॉन्च किया गया। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा है आज का क्रोमो जॉब Apps. ठीक है, तो क्रोमो जॉब्स ऐप किसको, इस ऐप को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? गूगल के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, जिसमें वो डेटा एंट्री टाइप जो जॉब्स होती है उनको यहाँ पर वो प्रोवाइड कराता है। ठीक है, क्रोमो जॉब्स Apps. ठीक है, हरिपथ, तो हरिपथ यहाँ एक ऐप है जो कि सड़क परिवहन मंत्रालय ने द्वारा इसको शुरू किया था। ठीक है, सड़क परिवहन मंत्री कौन है अभी भारत के? तो वो है नितिन गडकरी। ठीक है, मोबाइल मास्टर जी ऐप, तो मोबाइल मास्टर जी ऐप जो है यहाँ आईआईटी कानपुर के द्वारा इसको विकसित किया गया था। ठीक है, आपको डायरेक्टली पूछेगा कि किस आईआईटी के द्वारा मोबाइल मास्टर जी ऐप को विकसित किया गया था। ठीक है, राज्य सरकारें ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछती हैं, केंद्र के पेपर में भले ही ना आए, वहाँ पे भी पोर्टल से संबंधित आ सकते हैं। ऐप जो इंपॉर्टेंट ऐप है जो भारत सरकार ने और बड़ी-बड़ी एजेंसी ने जिनको शुरू किया वो आ सकते हैं, लेकिन ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं ना छोटे-छोटे, ये राज्य सरकारें पूछती है अपने। ठीक है, mobile master ji app IIT Kanpur ने किया है। फ्लाइजे ऐप, मोबाइल ऐप की बात करें तो इसको आईआईटी गुवाहाटी ने इसको लॉन्च किया है, फ्लाइजे। ठीक है, फ्लाइजे ऐप किसके लिए है? जो हवाई यातायात है उसको सुगम बनाने के लिए आईआईटी गुवाहाटी ने फ्लाइजे नाम का एक ऐप जारी किया था। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत जल्दी में देखिए, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी इसको ख़त्म करेंगे। अगला है मेघ संदेश ऐप। तो आपको पूछा जाएगा कि किस राज्य ने मौसम पर नज़र रखने के लिए, ठीक है, मौसम की गतिविधियों पर नज़र रखने के लिए मेघ संदेश नाम का एक ऐप शुरू किया है, कर्नाटक ने। Direct to consumer online store किस कंपनी के द्वारा शुरू किया गया है? जो एलजी कंपनी है उसने एक सेवा शुरू की है डायरेक्ट टू कंज्यूमर, ठीक है, direct to consumer online store, यानी कि इसके थ्रू वो क्या करेगा, कंपनी से सामान सीधा कस्टमर के दरवाजे पर डिलीवर करेगा। नाडा ऐप, तो नाडा ऐप का लॉन्च किया है किरण रिजिजू ने। ठीक है, नाडा का आपको पता ही होगा full form national anti doping agency. ठीक है, तो इसका ऐप किसने जारी किया? किरण रिजिजू ने, जो कि भारत के अभी वर्तमान में खेल मंत्री आप उनको बोल सकते हैं। ई ज्ञान मित्र ऐप, तो ई ज्ञान मित्र ऐप जो है यह लॉन्च किया है दादर दादर नागर हवेली और दमन दीव ने। ठीक है, ऑनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, ऑनलाइन शिक्षा के लिए इन्होंने इस ऐप को लॉन्च किया था, जिसका नाम क्या है? ई ज्ञान मित्र ऐप। अगला प्रश्न है एनसीसी कैडेट्स के ऑनलाइन प्रशिक्षण के लिए, तो जो एनसीसी कैडेट्स हैं, जैसा आपको पता है कोरोना वायरस चल रहा है, तो एनसीसी कैडेट्स के लिए ऑनलाइन परीक्षण के लिए एक ऐप लॉन्च किया गया जिसका नाम था डीजी एनसीसी ट्रेनिंग ऐप। ठीक है, डीजी एनसीसी ट्रेनिंग ऐप किसके लिए शुरू किया गया था? एनसीसी कैडेट्स के ऑनलाइन प्रशिक्षण के लिए।
सृजन पोर्टल, तो सृजन पोर्टल जो है यह एक तरीके से भारत जो छोटे व्यापारी होते हैं उनको आत्मनिर्भर बनाने के लिए या उनको देशी जो सामान है, जो मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, वहाँ तक उनकी रीच पहुँचाने के लिए, ठीक है, सृजन पोर्टल को लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा, ठीक है। सृजन की अगर फुल फॉर्म की बात करें तो self reliant initiative through joint action, ये इसकी फुल फॉर्म है। मैं एक बार फिर से बोल देता हूँ, self reliant initiative through joint action, ठीक है। तो ये इसकी फुल फॉर्म है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसको लॉन्च किया स्वदेशीकरण को, स्वदेशीकरण को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, मेड इन इंडिया को बढ़ावा देने के लिए। अगला है एंटरप्रेन्योरशिप, स्टूडेंट एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम 2.0, तो यह लॉन्च किया गया है डेल टेक्नोलॉजीज़ की तरफ से, ठीक है। यह प्रोग्राम किसके द्वारा रन किया जा रहा है? डेल टेक्नोलॉजी का। अगला है हमारा एमएसएमई सक्षम पोर्टल, तो एमएसएमई सक्षम पोर्टल जो है यहाँ सिडबी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। किसके साथ मिलकर? सिबिल के साथ। सिबिल की फुल फॉर्म कई बार पूछी जाती है एग्जाम में, तो इसका आंसर आप हमको कमेंट करके बताएं, सिबिल की फुल फॉर्म क्या होती है, बहुत बार पूछी जाती है। ई रक्षाबंधन कार्यक्रम, ई रक्षाबंधन कार्यक्रम यह किसने शुरू किया था? आंध्र प्रदेश ने इसको शुरू किया है साइबर जागरूकता को बढ़ाने के लिए, ठीक है। साइबर जागरूकता को से संबंधित ये था और उसी से संबंधित था ये ऐप जिसका नाम था, कार्यक्रम था ई रक्षाबंधन कार्यक्रम, ठीक है, आंध्र प्रदेश ने शुरू किया। अगला है ई किसान धन ऐप। तो ई किसान धन ऐप जो बैंक ने शुरू किया है इसका नाम है H D F C bank. H D F C bank ने ई किसान धन ऐप लॉन्च किया है जिसके द्वारा आप ऑनलाइन जो खाता है आप उनको खोल सकते हो, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो ये सुविधा दी है H D F C bank ने। अगला है money app. Money app launch किया गया है आर बी आई के द्वारा। यह ऐप वह जो दृष्टिबाधित होते हैं, जो देख नहीं सकते हैं, उनको नोटों की पहचान करने में मदद करेगा कि ये सौ रुपये का नोट है कि पाँच सौ रुपये का नोट है। तो किस ऐप के थ्रू उनको मदद मिलेगी? मनी ऐप, जिसको लॉन्च किया है आरबीआई ने। अगला है योधावू ऐप। योधावू ऐप जो है इसको केरल ने शुरू किया है और नशे के ऊपर प्रतिबंध लगाने के लिए, नशे को कंट्रोल करने के लिए योधावू ऐप को लॉन्च किया गया। किसकी तरफ से? केरल सरकार की तरफ से। अगला है हिम्मत प्लस। हिम्मत प्लस जो है यह दिल्ली पुलिस और उबेर जो है इनके संयुक्त रूप से इसको लॉन्च किया गया है हिम्मत प्लस को, ठीक है। इसके तहत क्या किया जाएगा? इसके तहत जो उबेर होगा, जिसमें टैक्सी में लोग होंगे, उनको जीपीआरएस के थ्रू ट्रैक किया जाएगा कि अगर कोई भी मुश्किल में होता है उनको आसानी से जीपीआरएस के थ्रू ट्रैक किया जा सकता है ताकि उनके पास मदद पहुँच सके। तो हिम्मत प्लस ऐप इसको लॉन्च किया गया है।
अगला है संतुष्ट पोर्टल। संतुष्ट पोर्टल जो है यहाँ लॉन्च किया गया है श्रम व रोजगार मंत्रालय के तरफ से, ठीक है। संतुष्ट पोर्टल, इसके तहत जो भी मजदूर लोग होते हैं, जो भी जो जॉब करता होते हैं, वो अपनी शिकायतें इस पर दर्ज करा सकते हैं, ठीक है। सुपर ऐप, सुपर ऐप एक तरीके से आप इसको बोल सकते हैं कि ऑनलाइन फैशन के लिए, खाना पीना, शॉपिंग, ऑनलाइन बिल पेमेंट, सभी चीज़ों के लिए टाटा ने एक, एक ऐप लॉन्च किया है जिसको नाम दिया है सुपर ऐप, जो कि टक्कर देगा किसको, अमेज़ॉन को, ठीक है। अमेज़ॉन के भी थ्रू आप ये सब कर सकते हो, फैशन कर सकते हो, ऑर्डर कर सकते हो, बिल पेमेंट कर सकते हो, तो वही सारी चीज़ें सुपर ऐप भी देगा। सी I R portal, तो सी आर ये जो पोर्टल है सी ई I R, यह पोर्टल दूरसंचार निगम ने इसको लॉन्च किया है, ठीक है, सी ई I R portal को, ठीक है। इसके तहत क्या होगा, इसके पहले फुल फॉर्म देख लेते हैं, सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर। इसके तहत जो भी मोबाइल चोरी हो गए हैं उनको ट्रेस करने के लिए, उनको ट्रेस करने के लिए, उनको बोल सकते हैं कि उनको प्राप्त करने के लिए, वापस से प्राप्त करने के लिए दूरसंचार विभाग ने एक पोर्टल लॉन्च किया है, सी ई I R portal, ठीक है, central equipment identity register. Diesel की डोर स्टेप डिलीवरी के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है, फ्यूल हमसफ़र। तो आपको पूछा जाएगा फ्यूल हमसफ़र ऐप क्यों लॉन्च किया गया था, डीजल की डोर स्टेप डिलीवरी के लिए। किसने इसको लॉन्च किया था, भारत सरकार ने। और ये सुविधा कहाँ दी जाएगी, ये सुविधा केवल दिल्ली में अभी दी जाएगी, ठीक है। तो आपको पूछा जाएगा प्रश्न, भारत सरकार ने डीजल की डोर स्टेप डिलीवरी के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया, तो आपको सही जवाब देना है फ्यूल हमसफ़र। अगला है रोजगार संगी ऐप। रोजगार संगी ऐप जो है यहाँ छत्तीसगढ़ के द्वारा शुरू किया गया है, ठीक है, रोजगार संगी ऐप। पहली एआई बेस्ड पुलिस अफसर एला, तो ये कहाँ है, इसको कहाँ पर इसको नियुक्त किया गया? एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है, जो कंप्यूटराइज्ड बोलते हैं, जिसको रोबोटिक्स भी बोलते हैं इजी भाषा में। तो पहला रोबोट पुलिस कहाँ, जिसका नाम क्या है इला, इसको कहाँ नियुक्त किया गया है, न्यूजीलैंड में, ठीक है। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म क्या है? रिलायंस इंडस्ट्री के ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, उसका नाम है जियो मार्ट, ठीक है। रिलायंस जियो नहीं है, जियो मार्ट इनके ऑनलाइन कॉमर्स जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है उसका नाम है। अगला है साइबर सेफ वुमन। तो साइबर सेफ वुमन जो ये पहल शुरू की गई थी ये महाराष्ट्र में शुरू की गई थी। यूपीआई सुविधा देने वाला देश का पहला टेलीकॉम ऑपरेटर कौन है? तो वो है रिलायंस जियो। सभी सुविधाओं के लिए रेलवे का एकीकृत हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? तो सभी सुविधाओं, देखो जितनी भी परेशानियां होती हैं रेलवे में या जितनी भी आपकी शिकायत होती है उन सभी के लिए रेलवे ने एक एकीकृत यानी कि एक ही नंबर लॉन्च किया है जिसका नंबर क्या है 139। आपको याद रखना है 139 रेलवे ने एक नंबर लॉन्च किया है जो सभी प्रकार की सहायता के लिए, सभी प्रकार की सुविधाओं के लिए उपलब्ध है। अगला है भारत में पहला 5G स्मार्टफोन किसने लॉन्च किया? तो भारत में पहला 5G स्मार्टफोन लॉन्च किया था रियलमी ने, ठीक है। जो रियलमी है इसने भारत में सबसे पहले 5G स्मार्टफोन लॉन्च किया। पहली बार चेहरा पहचानने वाले ऐप प्रयोग होगा तो ये कहाँ होगा? तेलंगाना के नगरपालिका चुनाव में। तेलंगाना के नगरपालिका चुनाव में पहली बार एक ऐसे ऐप का प्रयोग होने वाला है जो चेहरे को पहचानता है, ठीक है।
अगला है निगाह मोबाइल ऐप। तो निगाह मोबाइल ऐप कहाँ लॉन्च किया गया? आंध्र प्रदेश सरकार ने इसको लॉन्च किया चुनाव में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए, ठीक है। निगाह ऐप की वहाँ पर उन्होंने उसको लॉन्च किया। प्रगति पहल किसने शुरू की? तो फेसबुक ने शुरू की है प्रगति पहल। क्यों? वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। महिला उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए फेसबुक ने एक पहल शुरू की है जिसका नाम क्या है? प्रगति। आपको पूछेगा फेसबुक द्वारा वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप के लिए कौन सी पहल शुरू की गई? प्रगति। अगला है पर्यटन मंत्रालय द्वारा शुरू की गई वेबिनार श्रृंखला। तो इसका सही जवाब है देखो अपना देश। देखिए वेबिनार श्रृंखला एक तरीके से आप जैसे बोलते थे ना कि सेमिनार होता है, सेमिनार में किसी चीज़ के ऊपर आपको डिस्क्रिप्टिव में वहाँ पर आपको पूरी डिटेल उस चीज़ के बारे में दी जाती है, ऐसे ही ऑनलाइन चलता है तो उसको वेबिनार बोलते हैं, ठीक है। तो पर्यटन मंत्रालय ने एक श्रृंखला सीरीज शुरू की है, वेबिनार सीरीज देखो अपना देश के नाम से, जिसमें वो भारत के अलग-अलग जो महत्वपूर्ण जगह हैं उनके बारे में वो पूरा चीज़ें बताते हैं ताकि इससे पर्यटन को बढ़ावा मिल सके, ठीक है। तो किस नाम से शुरू किया है? देखो अपना देश। ये भी इम्पोर्टेंट पोर्टल है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 2020 के इम्पोर्टेंट Apps और Portals जो कि एग्जाम में आने के जिनकी पूरी पूरी संभावना है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। इसकी पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, मैं इसको वहां पर अपलोड कर दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको चैनल ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ऐसे ही मैं आपके लिए कम टाइम में छोटे-छोटे टॉपिक्स के वीडियो, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के वीडियो बनाता रहूं और आपको उनसे हेल्प मिलती रहे। Thank you friends.